मेरे प्यारे नेत्रहिन भाईयों और भेनों चैप्टर ग्यारा श्लोग 14-18 भगवान का विश्व रूप जब श्री कृषन अपना विराट रूप दिखाते हैं तब उस रूप को रोम रोम में महसूस करते हुए सिर जुका कर हाथों को सादर जोड कर परनाम करते हुए अर्जुन कहते हैं कि हे देव आपके शरीर में सभी देवों प्रानियों, ब्रह्मा, विश्णू, कमल पविराजमान, विश्णू और सभी रिश्यों और दिव्यो सर्पों को मैं देख रहा था हे भगवान, आपके अनेग बाहें, पटो, मुखो और आँखो वाले सब ओर से अत्यांत रूप वाले को मैं देख रहा था आपके आदी, मद्यम और अंत दिखाई नहीं दे रहे थे आपको मुकट, गदा और चक्रधारन किये हुए आपके आभा मंदल को चारो ओर से प्रकाशित करते हुए तेज के पुंच, अगनी और सूर्या से प्रकाशित चकाचोंत करने वाले तेज की, जिसका निरक्षन कर पाना भी संभव नहीं है सब ओर से बिना द्वंद वाले रूपों को देख रहा हूं आपका ये अद्वुत रूप तीनों लोकों में नजर आ रहा है उसमें से कई तो भहबीत होकर हाथ जोड़े हुए आपको नमन कर रहे हैं और कुछ लोग गुनगान करके आपका कीर्टन कर रहे हैं मेरा मानना है कि आप परम नाश रहित परम जानने योग्या विशब के परम आश्रे अतंत और शाश्वत धरम को देने वाले सनातन पुरुष हैं इसका सार है कि जब शिरी कृष्ण अपना विराठ रूप दिखाते हैं और उस विराठ रूप में वैस अभी प्रानी, ब्रह्मा, विश्न, शिवजी जी सब विर्याजमान होते हैं तो उस वकत तीनों लोग में उनके गुनगान होने लग जाता है और हर तरह से एकी आवाज आने लग जाती है कल्यान हो कल्यान हो मंगल हो मंगल हो